फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे RCBO के टेस्टिंग प्रोसीजर के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडस्ट्रीज़ में जब भी आपको RCBO को टेस्ट करना पड़ता है कि RCBO हेल्दी है या हेल्दी नहीं है, तो वो टेस्ट कैसे किया जाता है। RCBO की टेस्टिंग करने के लिए ऐसे कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने चाहिए ताकि आप ये डिसीजन परफेक्टली ले सकें कि आपको RCBO रिप्लेस कर देना चाहिए या जो RCBO आपने एक पर्टिकुलर लोकेशन में लगा रखा है वो परफेक्टली अपना काम कर रहा है, या आप कैसे डिसाइड करेंगे, ये आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले शॉर्ट में मैं आपको बताता हूं कि RCBO बेसिकली होता क्या है। हालांकि RCBO पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखे हैं जिसका लिंक भी मैं आपको आई बटन में दे दूंगा। उस वीडियो को देखकर आप RCBO को डिटेल में समझ सकते हैं। पर अभी शॉर्ट में मैं आपको बताता हूं कि RCBO बेसिकली होता क्या है। देखिए RCBO का मतलब होता है residual current circuit breaker with overload. इसका मतलब ये है कि पहले हम लोग जो ELCB use करते थे और जो MCB use करते थे, इन दोनों को कंबाइंड करके जो रिजल्टेंट प्रोडक्ट मिला है उसी को हम लोग RCBO कहते हैं। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो कि RCBO एक ऐसा डिवाइस है जो आपको MCB का भी काम करके देगा, यानी कि ओवरलोड से भी ये आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। प्लस ये जो ELCB RCCB हम लोग लगाते थे ये उसका भी आपको काम करके देगा, यानी कि ये लीकेज करंट को भी सेंस करेगा। और RCCB जिस फॉल्ट पे आपको ट्रिपिंग प्रोवाइड करता था, जो अर्थ लीकेज से आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता था, वो काम भी आपको करके देगा। तो RCBO बेसिकली MCB और RCCB इन दोनों का ही काम करता है और इन दोनों को ही कंबाइंड करके एक प्रोडक्ट जो बनाया गया है उसी को हम लोग RCBO कहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि RCBO को टेस्ट करने का प्रोसीजर क्या है या वो कौन सा तरीका है जिससे आप ये टेस्ट कर सकते हैं कि आपका जो RCBO है ये हेल्दी है या अब इसको रिप्लेस कर देना चाहिए। तो देखिए सबसे पहला तरीका तो ये है कि किसी भी RCBO में एक टेस्ट बटन रहता है। आपको सिर्फ ये करना है कि RCBO को एक पावर सोर्स से कनेक्ट करना है, यानी कि बेसिकली आपको RCBO को सप्लाई प्रोवाइड करनी है। उसके बाद आप जब ये टेस्ट का बटन प्रेस करेंगे तो आपका RCBO ट्रिप होना चाहिए। तो आप ये सिंपल सी एक टेक्निक ध्यान में रखिए कि RCBO को आप एक सप्लाई सोर्स से कनेक्ट कर दीजिए और RCBO को ऑन कर दीजिए, यानी कि जैसे MCB का एक नॉब होता है वैसे ही RCBO को आप सिंपली ऑन कर दीजिए, स्विच ऑन कर दीजिए। उसके बाद आप टेस्ट का बटन दबाएंगे। अगर ये RCBO ट्रिप हो जाता है इसका मतलब आपका RCBO हेल्दी है, इसका जो इंटरनल सर्किट है ये पूरी तरीके से हेल्दी है और अब ये अपना काम ओवरलोड से प्रोटेक्शन और अर्थ लीकेज से प्रोटेक्शन, ये दोनों ही काम ये बहुत आसानी से इफेक्टिवली कर पाएगा। पर मान लीजिए आपने RCBO को सप्लाई सोर्स से कनेक्ट किया, पर अब जब आप टेस्ट का बटन दबा रहे हैं तो आपका RCBO ट्रिप नहीं हो रहा, तो इसका मतलब ये है कि ये RCBO अब फॉल्टी हो चुका है। इस RCBO से अगर आप किसी भी डिवाइस को कनेक्ट करते हैं तो प्रोटेक्शन की कोई भी गारंटी नहीं है। तो इस केस में इंडस्ट्री में आप क्या करेंगे, अगर टेस्ट का बटन दबाने से आपका RCBO ट्रिप नहीं होता तो उस RCBO को आपको तुरंत रिप्लेस कर देना चाहिए, ताकि जो भी डिवाइस आप RCBO से कनेक्ट करने वाले हैं, जिस भी डिवाइस को आप RCBO से सप्लाई प्रोवाइड करने वाले हैं, उसकी प्रोटेक्शन आप पूरी तरीके से एश्योर कर सकें। एक दोस्तों दूसरा तरीका भी होता है जो बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जाता है, वो ये है कि ELCB या RCBO टेस्ट करने की एक अलग से टेस्टिंग किट आती है। देखिए, अगर आप एक RCBO को देखेंगे तो मेनली उसमें तीन रेटिंग मेंशन रहती है। एक तो ये है कि आपके RCBO की करंट रेटिंग क्या है, जैसे एक 32 एम्पियर का अगर RCBO है तो इसका मतलब ये है कि मैक्सिमम 32 एम्पियर का लोड आप उस पर्टिकुलर RCBO या ELCB पर कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरी रेटिंग जो होती है वो होती है उसके ट्रिपिंग टाइम की, यानी कि ये है कि एक RCBO अगर कोई भी एबनॉर्मेलिटी को सेंस करता है तो कितने टाइम पीरियड में वो ट्रिपिंग प्रोवाइड करेगा। तो जैसे 500 मिली सेकेंड्स की मान लीजिए अगर कोई एक RCBO है तो इसका मतलब ये है कि जब भी वो RCBO एबनॉर्मेलिटी को सेंस करेगा तो मैक्सिमम 500 मिली सेकेंड्स वो लेगा ट्रिपिंग प्रोवाइड करने में। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है या एक इंपॉर्टेंट रेटिंग आप बोल दीजिए कि आपके RCBO के करंट सेंसिटिविटी की रेटिंग क्या है। इसका मतलब ये है कि RCBO कितने लीकेज करंट को सेंस करके ट्रिपिंग प्रोवाइड करेगा, इसको बोलते हैं कि उसकी करंट सेंसिटिविटी कितनी है। तो जैसे जो नॉर्मली जो मैक्सिमम RCBOs होते हैं जो इंडस्ट्रीज में लगे होते हैं, उसकी जो सेंसिटिविटी रेटिंग होती है ये 30 मिली एम्पियर्स होती है। अब ये 30 मिली एम्पियर्स ही क्यों होती है इस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, पर अभी के लिए आप ये ध्यान में रखिए कि एक RCBO है जिसकी जो सेंसिटिविटी रेटिंग है ये 30 मिली एम्पियर है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपका RCBO 30 मिली एम्पियर या उससे ज़्यादा का लीकेज करंट सेंस करता है तो मैक्सिमम वो 500 मिली सेकेंड का टाइम लेगा आपके सर्किट को ट्रिप करने के लिए। अब सेकेंड प्रोसीजर में हम लोग ये करते हैं कि हमारे पास जो RCBO की टेस्टिंग किट है उसको हम RCBO के साथ कनेक्ट करते हैं और उस टेस्टिंग किट के थ्रू हम 30 मिली एम्पियर्स का करंट उस RCBO में इंजेक्ट करते हैं। जैसे ही RCBO में 30 मिली एम्पियर्स का करंट इंजेक्ट होगा, RCBO इसे एबनॉर्मल मानेगा और आपके सर्किट को ट्रिप कर देगा। अब वो ट्रिप करने में कितना टाइम लिया है वो टाइम आपके जो टेस्टिंग मीटर है उसमें लिख कर आ जाएगा। तो आपका RCBO की अगर ट्रिपिंग टाइम 500 मिली सेकेंड्स है और अगर उसका टेस्टिंग जो टाइम आया है, जो ट्रिपिंग टाइम आपने जो रिकॉर्ड किया है टेस्ट करते वक्त, वो अगर 500 मिली सेकेंड से कम है तब तो आपका RCBO हेल्दी है, आप उसे बिल्कुल कंटिन्यू कर सकते हैं। पर अगर 30 मिली एम्पियर इंजेक्ट करने के बाद वो RCBO ट्रिप ही नहीं हो रहा या वो 500 मिली सेकेंड से ज़्यादा टाइम ले रहा है ट्रिप होने में, तो उस कंडीशन में आपका RCBO सही नहीं है और आपको उस RCBO को रिप्लेस कर देना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट था, ये इंटरव्यू में भी पूछा जाता है, कंपनी में जो ऑडिट होती है तो ऑडिटर भी ये क्वेश्चन करता है कि आप RCBO को कैसे टेस्ट करते हैं कि ये हेल्दी है या हेल्दी नहीं है, तो वहाँ भी आपको इसी तरीके से आंसर देने पड़ते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड से शेयर करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अगले हफ्ते ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.